दोस्तों, Tata Sumo का नाम सुनते ही हमारे मन में जो ख्याल आता है वो है जापानी पहलवान sumo का। हम सब ये मानते हैं कि sumo का नाम वहीं से आया है, पर यह सही नहीं है। sumo का नाम जहाँ से आया है उनका नाम है sumant moolgaokar, जिनके नाम के शुरू के अक्षरों से ये नाम बना है। उन्हें telco, जो कि Tata engineering and locomotive corporation, जो टाटा के लिए गाड़ियाँ बनाती है, उसका निर्माता भी कहा जाता है। तो आइए जानते हैं इनके बारे में कुछ। sumant moolgaokar का जन्म 5 मार्च 1906 को बम्बई में हुआ था। उन्होंने अपनी विज्ञान में स्नातक की डिग्री इंपीरियल कॉलेज लंदन से उन्नीस सौ उनतीस में प्राप्त करी थी। उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी होने के बाद सीपी सीमेंट्स वर्क में सन 1930 में एक इंजीनियर के तौर पर शुरुआत करी और फिर एसीसी की स्थापना के बाद सन 1938 में उससे जुड़े। इसी बीच 1932 में उनका विवाह श्रीमती लीला से हुआ। भारतीय व्यवसायी जे आर डी टाटा से उनकी मुलाकात सन उन्नीस सौ तिरालीस में हुई थी, जब वे यूरोप से एक व्यावसायिक दौरे से भारत लौट रहे थे। जे आर डी टाटा ने उन्हें अपने साथ काम करने का न्योता दिया, जिसे उन्होंने सन उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वीकारा। उन्हें तब telco के डायरेक्टर के रूप में शामिल किया गया। उन्हें आमतौर पर telco का निर्माता भी कहा जाता है, जिन्होंने चार दशकों तक telco का नेतृत्व किया। अपने टाटा के कार्यकाल में उन्हें विभिन्न समूहों का नेतृत्व करने का मौका मिला, जिसमें tisco, Tata iron and steel corporation, Tata exports, Tata consulting आदि कई समूह शामिल हैं। कारखाने लगाने, अनुसंधान स्थापित करने में तो उन्हें जादुई दक्षता हासिल थी। उन्हें फोटो खींचने का, पुस्तक पढ़ने का भी शौक था। उनका लक्ष्य शुरू से ही स्वदेशी निर्माण का था और वो हर गाड़ी को भारत में ही निर्मित देखना चाहते थे, जिसका फल आज हम Tata Indica, Tata Sumo, Tata Safari आदि विभिन्न गाड़ियों के रूप में देख सकते हैं। उन्हें विभिन्न खिताबों से भी नवाजा गया है, जिसमें sir Walter Puskás prize, Imperial College की फेलोशिप, भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण और कई यूनिवर्सिटीज की डॉक्टरेट भी शामिल है। उनके बारे में एक कहानी बहुत ही प्रचलित है। अक्सर होता ऐसा था कि टाटा समूह के सभी अधिकारी दोपहर में एक साथ ही खाना खाया करते थे, परंतु कई दिनों से सुमंत खाने के समय बाहर जाते और ठीक खाने का समय खत्म होने से पहले कंपनी लौट आते। इसको देखते हुए ऐसी अफवाहें उठने लगी कि शायद टाटा के डीलर्स उन्हें कहीं बाहर महंगे होटल में खाना खिलवाते हैं। परंतु जब एक दिन उनके कुछ साथियों ने उनका पीछा किया तो उन्होंने पाया कि सुमंत हाईवे के पास एक ढाबे में रुके और उन्होंने वहीं खाना ऑर्डर किया और कुछ ट्रक चालकों के बीच में बैठकर वो खाना खाया। वहीं खाना खाते खाते वो ट्रक चालकों से ट्रक के बारे में अपने अनुभवों को पूछते, उनसे सब अच्छी बातें और बुरी बातें दोनों ही बातें पूछते ताकि वे उसमें आवश्यक सुधार कर सकें। उनकी इन्हीं सब बातों की वजह से टाटा अपने ट्रकों में सुधार लाती गई और ट्रक बनाने वाली अग्रणी कंपनी बन गई। उन्होंने सन उन्नीस सौ नवासी में इस धरती को अलविदा कह दिया था। जब उन्नीस सौ चौरानवे में टाटा ने अपनी एसयूवी बाजार में निकाली तो उसे sumo नाम दिया गया, जिसे सुमंत के सु और मूलगांवकर के मुंह से मिलकर बनाया गया था। किसी भी कर्मचारी को दिए जाने वाले ये सबसे बड़ी श्रद्धांजलि है। उनके जीवन से हमें सिर्फ यही प्रेरणा मिलती है कि कर्म और कार्यालय के प्रति निष्ठावान ही रहना चाहिए।